वीडियो मेंस के विद्यार्थियों को काफ़ी बड़ी शिकायतें हैं। बोले, सर जी, रिजल्ट जारी हो गया और पेपर तो लीक हुआ था, मामला भी कोर्ट में चल रहा है, सर ये कैसे सरकार कर सकती है? और उससे बड़ा सवाल कुछ विद्यार्थियों का मेरे पर कि सर आप बोल क्यों नहीं रहे हो? क्या सर आपने सरकार से पैसे खा लिए क्या? कमाल है यार, हद होती है। एक बात मैं आपको बता दूं, ये एग्ज़ाम होना, रिजल्ट आना, लीक के ऊपर रद्द होना, नहीं होना, ये सब सरकार की नियति पे निर्भर करता है। ये मेरे जैसे शिक्षक पे निर्भर नहीं करता है, विद्यार्थियों पे निर्भर नहीं करता है। ये सब बातें सरकार की नियति पे निर्भर करता है कि वो क्या इसके लिए आगे करना चाहती है। रही बात मेरे बोलने की, आप मेरे अपने विद्यार्थी हो, आरोप चाहो वो लगा सकते हो, अच्छा पढ़ाए तो बहुत अच्छा पढ़ाए है। और आपके लिए चुप रहना भी दोस्तों, यदि कोई अपराधी बन जाता है आदमी तो ये भी गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जबकि आप इस बात का, खुद इस बात का गवाह है कि इससे पहले जयन की भर्ती 2021 में हुई, फर्जीवाड़ा सरेआम था। मैं बोला, सड़कों पे उतरा, कुछ हुआ नहीं। सब इंस्पेक्टर के अंदर no metal detector, dummy candidates, list पे लिस्ट, इतनी लंबी लिस्ट, चौड़ी लिस्ट, सरेआम पेपर भी दूसरे अभ्यर्थी दे के आ रहे थे दूसरे, लेकिन बहुत बड़ा राजस्थान में आंदोलन हुआ, आपत्तियां लग-, लगी, मामला न्यायालय तक गया। उस टाइम भी Dpsharma सड़कों पे उतरा था आप सबके साथ, लेकिन न्याय मिला नहीं दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये सब सरकार की नियति पे निर्भर करता है। रीट भर्ती में बड़े घोटाले हुए, विद्यार्थी चलाते रहे, मैं साथ में था, लेकिन नहीं माने। आखिर एक दिन ऐसा आया कि राजस्थान के मुखिया आके बोलते हैं सोशल मीडिया पर कि मैं रीट को रद्द कर रहा हूं। उन्होंने रीट भर्ती को रद्द किया कि पेपर तो लीक हुआ था। जब हम जैसे विद्यार्थी और साथी जब सड़कों पे थे तब लाठीचार्ज किए गए, कुछ हुआ नहीं हुआ। दोस्तों, जहां जरूरत थी, संख्या बल भी था, तब मैंने प्रयास बड़े-बड़े किए थे दोस्तों, कुछ नहीं बना। आज वीडियो का मामला न्यायालय तक पहुंचा हुआ है, उसके बावजूद रिजल्ट आ गया। दोस्तों, मैं समझता हूं विद्यार्थी की मजबूरियों को समझता हूं, विद्यार्थियों के दुख दर्द को समझ, समझ रहा हूं, लेकिन दोस्तों क्या कर सकते हैं बताइए।
और इससे ज़्यादा कुछ प्रयास करेंगे तो छोटी मोटी धारा लगा के लो भी साइड में से पैक कर दो, ये होता है। तो दोस्तों, ज़माना परिवर्तनशील आ चुका है। बस मैं तो एक ही दुआ करूँगा कि बस बढ़िया भर्ती आते रहे और सफलतापूर्वक वो भर्ती आराम से होती रहे। और हो गया उस पर मैं तो खूब बोल चुका हूँ, न्यायालय आपके लिए सबसे बड़ी अब शरण है। आप न्यायालय में जाइए, सबसे बड़ी शरण यही है। हाँ, उसके लिए कुछ कोई छोटा मोटा सहयोग चाहिए तो मैं मेरी तरफ से जितना होगा मैं आप सबको, मैंने पहले भी किया था, आगे भी उसके लिए सहयोग जरूर आपका दोस्तों मैं करूँगा। तो यही कहना चाहूँगा। तो ये गलत बात होती है कि किसी शिक्षक को आप बार बार इस तरह से, मतलब इस तरह से टॉर्चर करो कि आप यार हमारा साथ नहीं दे रहे हैं सर, पहले आप बोले आपने पैसे खा लिए क्या, वो खा लिए क्या। ये नीति का फ़र्क है। सिर्फ आपने अपनी नियति ऐसी बना रखी है, बस कुछ ऐसा करो कि सरकार की नीति जो है उसमें परिवर्तन आ जाए तो बस तो कार्य हो सकता है। बाकी बार बार सोशल मीडिया पे आके चिल्लाने से, हुड़बड़ांग करने से तो या तो ये तो भ्रामक करने वाली बात हो जाएगी और कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं बनने वाला है दोस्तों। बहुत कुछ हुआ था, बहुत कुछ करके देखा था, कुछ भी इसका नहीं होने वाला है। सरकार की नियति पे डिपेंड करता है, होगा तो वो करेंगे, वरना अन्यथा Dpsharma के चलाने से कोई वीडियो मेंस का रिजल्ट न तो रुकने वाला, न रुकेगा, न इसमें परिवर्तन आने वाला। आप कानूनी तरीके से आप पूरा जो आपको करना है करिए, मैं आपके लीगल तरीके से पूरा साथ में हूँ। जो मेरी सहायता चाहिए मैं आपको।